दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बिहार की टॉप बड़ी निउस को देखेंगे दोस्तो बिडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो के एक प्यारा लागी जरूर कर दे साथ हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताई कि अब यहार के के इस जिले में रहते हैं तो चले शुरुआत करते हैं आज की पहली और बाड़ी ख़बर से दोस्तों पहली ख़बर में देखे केंद्रे वे दलाए में 13404 पदो पर निकली बंपर वेकेंसी जादे केंद्रे वे दलाए में 13404 पदो पर आवेदन मांगे गए हैं इसमें टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाप की वेकेंसी सामिल हैं वहीं इसके लिए आवेदन के प्रक्रिया सुरू हो चुकी है इसकी कुमिद्वार संस्तान की ओफिसेल वेबसाइड के भी संगटन.nac.in पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं आपकी जानकारे के लिए बता दे कि इन पदों पर आवेदन करने के आखरी तारीक 26 दिसंबर तक है दो दिसंबर को केंद्रे विदाले संगटन के दुआरा भर्दी के लिए दो विगापन निकाला गया था इसमें प्राइमरी टीचर, पोस्ट ग्रिजवेट टीचर, ट्रेड ग्रिजवेट टीचर और कई नन टीचिंग पदों के भरदी के लिए आवेदन अमांद्रत किया गया है पादों के अनुसार रिक्तियों की सेंगा की बात करे तो primary teacher के 6414 पद, primary teacher के 303 पद, post graduate teacher के 149 पद, वही ट्रेट graduate teacher के 3176 पद, junior secretary assistant के 702 पद, विजरात में फिर भाजपा हिमाचल में बजबी काड़े का मुकाबला आपकी जाड़ू नहीं दिखा पाई कमाल। जा देखे गुजरात विदानसभा के दूसरे फेज़ की वोर्डिंग समौर को खतम हो गई अब 8 दिसमर को गुजरात के साथ हमाचल परदेश के चुनावी नतीजों का इंदिजार है अगले 72 घंटे में या तय हो जाएगा कि इस बार दुनों राज्जों में भाजबा चिकाड़े का मुकाबला का अनुमान है वह अगली बड़ी ख़वर में देखे दिल्ली एमसीडी एकजीट पॉल का दावा एमसीडी में पहली बार आप धाई सो में से 141 सीटे जितनी का अनुमान 15 साल से बीजेपी का बीच जाद के दिल्ली नगर निगम चनाओ के एकजी चिके एकजीट पॉल के मुदाबिक एमसीडी में आपकी सरकार भारी बहुमत से बनती दिख रही है बाजबा दूसरे और कॉंग्रिस का करीब पूरी तरह से सफाया होता दिख रहा है आपको बता दे कि इंडिया टोटे एकसे समय इंडिया के सर्वी के अनुसार एमसीडी 209 महिला प्रतासी थी बीजेपी और आपने सभी 2500 सीटों पर अपने अपने केंडिडेट उतारे थे जबकि कॉंग्रिस की 247 मिद्वारों ने चुनाव लड़ा था वहीं जिर्योई ने 23 सीटों पर तो AIMIM ने 15 सीटों पर केंडिडेट उतारे थे बाड़ी खर्मदे के खतम एक कुढ़नी उपचुनाव की वोटिंग 8 दिसमर को आएंगे नतीजेन 30 से तेजस्वी की महागडबंदन वो बीजेपी की प्रतिष्ट अदाव पर जादे के कुढ़नी उपचुनाव में 27.9 फिजी मद्दान हुआ है मुख निर्वाचन पतादेकारी एचार स्री निवास ने निर्वाचन विभाग में मद्दान समापत होने के बाद प्रेस कॉनफरेंस में इसकी जान करें दी है उन्होंने बताए कि 2020 में इस चेद्र के जुनाव में 64.9 फिजी मद्दान हुआ ता उन्होंने बताए कि मद्दान सांति पूर्ण तरीके से संपन हुआ है वहाँ देखे जद्वी प्रत्यासिवा पूरो मंत्रे मनोज कुमार सिंग और वो मनोज खुस्वाहवा भाजबा प्रत्यासिवा पूरो विधाई के दार परसाद गुपता समी तेरों मिद्वारों के किसमत एबियाम मसीन में कैद हो गई गिवोटो की गिंति गुरवार आट दिसमर को की जाई गोर इसके लिमत गाना केंदर आरडेयस कोलेज में बनाया गया है मैं अगली बड़ी खर्मन देखे सिंगापूर में लालू को केड़नी ट्रांस्प्लांट सफल एक घंटे चले आपरेशन के बाद होसा या हाथ हिला कर किया भिवादन जादे के सिंगापूर के अस्पताल में समौर को आरजरी सुप्रीम लालू प्रसाद यादव का केड़नी ट्रांस्प्लांट सफल रहा एक घंटे तक ये आपरेशन चले व्याप की जानकारे के लिवदा दे कि लालू को उनकी बैटी रोहिणी ने कीडनी डॉनित की है लालू से पहले रोहिणी का अपरेशन किया गया फिलाल दोनों आईज़ीो में लालू यादव का हाथ हिला कर विवादन करती वीडियो उनकी बड़ी बेटी मिसस भार्ती न को मिलेगा जी आई टेग चंपारण प्रासद्वार हर संभा पर्यास किया रहा है आपकी जानकारे के बता देकि जीलादिकारी कुंदन कुमार की दिसा ने देश साल से कारी कर रही है या प्रियासा वंतिम चरण में सिख रही जिले के मरचा चुड़ा को जियाई टेग मिलने की प्रबल समहाऊना है बारिखर में देखे बीजेपी ने जेड़ियो मिद्वार पर लगाए बूद केप्चरिंग के आरोप चुनाव आयूक से रिपिलिंग की मांग की देखे कोडने उपचुनाव के खतम होने के बाद बीजेपी ने मुझेपरपु जिला प्रसासन और जेडियो मिद्वार पर गंभिर आरोप लगाया है। साथ दिया है उन्होंने जेडियो मिद्वार मनोज खुस्वाहा पर बूत केप्चर करने का संगेन आरोप लगाया है। और इन बुतों पर लगातार तेन गंडे तक वगस वटिंग होती रही। इसके साथ 20 इंटरसेप्टर वाहान 17 क्रेय ने 30 स्टेटिक स्पीट रडार गंद ता 50 स्टाड़ा सुमों गाड़ी खरेतने का प्रास्ताब इस सरकार को भेजा गया है। अनवरे माहने से लेकर सितंबर तक पोलिस ने 26 कड़ो रूपिय का जुर्माना वसुला है। इसका अंदाज है इस से लगाए जा सकता कि सिर्फ पिछले एक महने यानि 9 मा में हर दिन 4,282 चप इमारी की गए जिसमें उसतान 1529 लोग हर दिन गिरबतार किये गए। सिर्फ मर्दनी से दि विभाग हर दिन उसतान 834 गिरबतारी कर रहा है। इनमें सरकारी कर्मी से लेकर डाक्टर अधिवेक्ता वाजन पर दिन दिस से लेकर विविन चेतरों से जुड़ी लोग भी सामिल है। बाड़ी कर्मी देखे बिहार के गाउं की गलिया अब होगी रोसन मार्च तक पंचायतों में लगी गी तिन लाख से अधिक सोलर इस्टिट लाइट। वाज़ी के पंचायती राज मंत्री मुरारी प्रसाद गोतम के देख्सता मिस्वमार को सोलर इस्टिट लाइट के अपर्ति करता और स्टॉल करने के जैंसों के परतिनेदों के अलावा उर्जा विवाग और ब्रेडा के बदादी कारियों के साध समिक्चा की बेटक में बश्ट निर्देश दिया गया कि मार्च 2023 तक राज के हर ग्राम पंचाज के चार चार वाड़ों में 40-40 स्टिट लाइट इस्ताबित कर दिया जाए बाड़ी खर्मा देखे जीएश्टी कलेक्शन में टॉप पर बिहार नौवमबर में 21,000 करोड से ज़्यादा का राजस्व जमा ज्यादि के बिहार के वाने जेकर मंत्र विजे कुमार चोतरी ने बताई कि इस साल नौवमबर महिने में जीएश्टी कलेक्शन बिते वर्स क के मुकाबले 28 विजे ज्यादा है जीएश्टी कलेक्शन में बिहार पूरे देश में अवल है वहें उत्तर परदेश महराष्ट करनाटक और तामिल नाड़ो की मुकाबले बिहार में जीएश्टी कलेक्शन कई गुना ज्यादा है नौवमबर महिने में जीएश्टी वेड समीत आने टेक्स के जरिये एकिस जार आठ सो तिरासी कडूर रुपिय राजस्व के तोर पर जमा हुए हैं वह इसके अलावा उत्तर परदेश में नौ फिजदी महाराष्ट में 16 फिजदी करनाटक में 13 फिजदी और तामिल लौड में 10 फिजदी के इजापा हुआ है जबकि बिहार में 9 बर मा में जेस्टी कलेक्शन में 18 फिजदी के बड़ोत्री हुई है बाड़ी खर्मदेख लालान सिंग दूसरी बार बने जेडियो के राष्टी आदक्च आनिल हैंगडेने की घोसना 10 दिसम्मर को अपचारी के लाँ जदी के बाड़ी खबर राजीव रंजन उर्प लालन सिंग जदोई के निर्विरोद राष्टी आधक्च निर्वाचित हो गए हैं दो दिन पूर्व दिल्ली के राष्टी कारियाल में इस पद पर उनका नामंकन हुआ था सो मौर पाँच दिसम्मर को स्कूर्टी का रिपूर्ट होने के बाद जदी की राष्टी चुनावदी कारीव राज सबसांसद अनिल हेंगडी ने लानन सिंग की जोबारा निर्विरोद निर्वाचित के जाने की घोसना की है अड़ी खरमदी के राज के अस्पदालों में दो पालियों में होगी ओपेडी जादे के राज के सरकारी अस्पदालों में ओपेडी का समय बदलेगा अब एक पाली में चल रही ओपेडी की दो पालों में करने की योजना पर काम चल रहा है विभाग ने तै किया कि सदर अस्पदालों अनमंडल अस्पदालों पीएच सी आदी में पहली पाली सुबह नो बजे से एक बजे तक होगी इसके बाद दो घंटे का विस्राम होगा फिर दूसरी पाली तीन से पांच बजे तक होगा स्वास्त विभाग की ओर से जल्द इस बाबत अधिकारी की ने लिया जाएगा सरकारे अस्पदालों की ओपीडि में प्राय अभी मरीजों का उपचार सुबह आट नो से दो बजे की बीच हो रहा है लेकिन ग्रामेन इलाके या छोटे सारों के अस्पदालों में तई समय में मरीजों को उपचार नहीं हो रहा है तई आउदी में चिकिसक या आने स्वास्त कर्मी अस्पदाल में नहीं रहते हैं खास कर दूर दराज या गरामिन इलाकों के अस्वतलों से विभाग को इस तरह की सिकायते मिल रही थी इसलिए सरकार ने ओपिडे की विवस्ता को और कारगार करने का निने लिया है बाड़ी खरमने के राज में दीन और रात के ताबमान में गिरावरण श्रूँ दिसम्मर के दूसरे सब्धा से बढ़े गी और ठंड देंगे दिन में धूप जाने से लोगों को थोड़ी राहा तो जरूर मिल रही है लेकिन साम के चार बजे से दूप की धमा खतम हो जाती है मौसम विभाग के नुसार राज में पिछले 24 गंटे में नुनतम तापमान 9.5 डिग्री सेलसेस दर्ज किया गा वहीं अधिकतम तापमान 26.5 डिग्री सेलसेस रहा है मौसम विभाग के पुरौनमान के अनुसार 7 दिसम्बर तक आसमान साप रहेगा वहीं सुबह के समय हलका कोहसा चाय रहेगा इसी बीच 3-5 किलोमीटर परती घंटी के रफ्तार से पचे हवा चलेगी वहीं देके ठंट के सिर्वात के साथ ब्रेन हेमरेज वह स्ट्रोक का खत्रा बढ़ जाता है चानक तेज सिर्दर्द उल्टी या बेहोसी चानी लगे तो हेमरेज के असंग का ज्यादा होती है आज के लिए बस इतना ही इसी तरह बिहार के डेली नियूस देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें